हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुरकुरे की एकदम नई recipe. तो ये कुरकुरे हमारे बिल्कुल जैसे हम दुकानों से बाज़ार से ला के खाते हैं, एकदम क्रिस्पी और चटपटे मसालेदार, वैसे ही कुरकुरे हमारे बिल्कुल बन के तैयार होंगे और हम इसके लिए एक स्पेशल मसाले के साथ में इसको बनाएंगे। वीडियो पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और लाइक करना वीडियो को। तो ये हम रात के बचे हुए चावलों से बनाएंगे ये recipe. तो ये देखिए रात के बचे हुए चावल थे, ये मैंने एक कटोरी चावल ग्राइंडर जार में डाल ली है और इसको पीसने के लिए थोड़ा सा हम पानी का यूज़ करेंगे। तो अभी इसका एक पेस्ट बना लेते हैं। इसमें हमें पीसने के लिए ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा पानी डालना है बस, हमें कम से कम पानी डालना है। तो अभी यहाँ पे देखिए मैंने सारे चावल पीस लिए हैं। तो अभी हम इसमें तीन चम्मच भर के मैं इसमें बेसन डाल दूँगी और साथ में ही इसके अभी यहाँ पे हमने आधा चम्मच नमक डाल देना है, क्योंकि नमक हमारे चावलों में भी है पहले से। और एक चम्मच यहाँ पे लाल मिर्च थोड़ा चटपटापन लाने के लिए, और थोड़ा सा हम इसमें हल्का सा पानी डाल के और इस पेस्ट को सॉफ्ट बना लेंगे, मिक्स कर लेंगे। तो अभी इसमें मैं थोड़ा सा कलर लाने के लिए कुरकुरों वाला, तो इसमें मैंने थोड़ा सा food colour, orange food colour डाल दिया है, जिससे हमारे कुरकुरा का कलर एकदम बहुत ही अच्छा सा आए, जैसे बाज़ार में मिलते हैं। तो इसको भी ऐड कर देंगे और मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं कुरकुरों को और ज़्यादा क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें मैं दो तीन चम्मच मैदा ऐड कर रही हूँ। इससे हमारे कुरकुरे बहुत ही ज़्यादा क्रंची और क्रिस्पी बनके तैयार होंगे। तो इसको भी हम मिक्स कर लेते हैं।
यहाँ पे बाउल मेरा छोटा है, आप कोई बड़ा बर्तन ले लीजिए।
अभी देखिए यहाँ पे मैंने मिक्स कर लिया है और इसमें और थोड़ा सा ज़्यादा तीखा चटपटापन लाने के लिए हम इसमें एक सीक्रेट मसाला डालेंगे, वो है पाव भाजी मसाला। अगर आपके पास पाव भाजी मसाला नहीं है, जो पाँच रुपये का पैकेट मैगी मसाला का आता है, आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो बैटर हमारा तैयार हो चुका है। देखिए इस तरह की कोई भी पॉलीथीन ले लेनी है, दूध की या किसी भी तरह की पॉलीथीन आती है इस तरह की, तो वो ले लेनी है हमें। और हमें इसको ऊपर से कट करके ये बैटर इसके अंदर डालना है। ये पॉलीथीन मैंने अच्छे से धो के और साफ़ कर ली है। तो चार पाँच चम्मच भर के हम बैटर इसमें डालेंगे। ये देखिए बाकी का भी एक साइड कर देंगे। और यहाँ पे हमें कोई रबड़ डाल लेनी है इसमें ऊपर से, इसका मुंह बंद करने के लिए अच्छे से, जिससे खुले नहीं। तो इसको हमने रबड़ डाल दिया है और अभी नीचे की साइड से एक कॉर्नर पकड़ेंगे और इसको कैंची से कट कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे इस तरह का हॉल बना लेना है हमें, बिल्कुल छोटा भी नहीं बनाया मैंने, जैसे कुरकुरे का साइज़ होता है। अभी तेल हमने गर्म करने के लिए पहले से ही रख दिया था, तो तेल हमारा गर्म हो चुका है। अभी हम अपने इसमें कुरकुरे डालने शुरू करेंगे। तो आप इस तरह से भी डाल सकते हो, ये देखिए इस तरह से। और अगर इस तरह से जल्दी जल्दी नहीं निकल रहे हैं तो इस तरह से आप कैंची की हेल्प से जल्दी जल्दी हो जाता है ये, बहुत ही आसान और बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं।
तो ये देखिए दो तीन मिनट हम कुरकुरों को इसी तरह से पड़ा रहने देंगे, इसको हमें बिल्कुल टच नहीं करना है। और जब ऊपर से हमें इसका कलर दिखाई देता है कि हाँ ये नीचे से सिक गए हैं, तभी हमें इसको चेंज करना है। तो एक बार बचे हुए चावलों से, बासी चावलों से एक बार इस तरह के कुरकुरे बनाकर देखिए, आपके बच्चों को और बड़ों को सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। तो ये देखिए हमारे कुरकुरे सिक चुके हैं। तो अभी मैं इसी तरह से दूसरा बैच भी डाल दूँगी। ये देखिए ये बहुत इजीली बन जाते हैं, बहुत जल्दी जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं। तो जब तक हमारे कुरकुरे सिक रहे हैं हम क्या करेंगे, इसके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक प्लेट ले ली है और उसमें मैंने एक चम्मच चाट मसाला डाल दिया है और आधा चम्मच इसमें हम लाल मिर्च डाल देंगे और यहाँ पे आधा चम्मच से कम भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और ये देखिए थोड़ा सा आधा चम्मच के लगभग मैं इसमें काली मिर्च डाल दूँगी, काली मिर्च का पाउडर। और यहाँ पे थोड़ा सा हमने ब्लैक सॉल्ट यानी काला नमक डाल दिया और इन मसालों को भी हमें मिक्स कर लेना है और ये मसाला हमें गरम-गरम कुरकुरों के ऊपर ही डालना है। तो जब तक ये देखिए दूसरा बैच भी हमारे कुरकुरे सिक चुके हैं, अभी मैं इनको निकाल लेती हूँ। तो बासी चावल ऐसे तो कोई खाना पसंद नहीं करता, लेकिन अगर कुछ यूनिक सी recipe बना के बच्चों को या बड़ों को दी जाए तो वो बहुत शौक़ से खा लेते हैं। तो ये देखिए कुरकुरे हमारे बन के तैयार हो चुके हैं। अभी ये देखिए आप इसकी आवाज़ सुन सकते हो, कितने क्रिस्पी और क्रंची कुरकुरे हमारे बन के बाज़ार के जैसे तैयार हुए हैं। तो ये देखिए ये मसाला हम इसके ऊपर डालेंगे, एकदम बहुत ही ज़्यादा तीखा और चटपटा मसाला है ये। इससे बहुत ज़्यादा कुरकुरे हमारे स्पाइसी बन के तैयार होंगे और खाने में इनमें बाज़ार से भी ज़्यादा टेस्ट आएगा। एक बार इस तरह से बनाकर देखिए आप लोग, प्लीज़ ट्राई करके देखिए। तो ये देखिए एक मैं तोड़ के दिखाती हूँ कितने क्रंची और क्रिस्पी बन। गाइस वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।